Hello everyone, welcome back. आज हम बनाएंगे डिनर के लिए 10 मिनट में बन जाने वाली कंफर्टेबल रेसिपी जो खाने में है बहुत मज़ेदार। इसे बनाने के लिए आप कढ़ाई या कुकर कोई भी ले सकते हैं, तो मैं बनाऊंगी इसे कढ़ाई में। इसमें डाला है मैंने दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। आप इसे घी या बटर के साथ भी बना सकते हैं। तेल मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। तीन लोगों के लिए dinnerrecipe ये बन रही है। आप इसे लंच या ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या फिर कहीं पिकनिक वगैरह जा रहे हैं तो वहाँ भी ले जा सकते हैं। एक बड़ा चम्मच मैंने इस पर घी डाल दिया है। घी से बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। इसके बाद इस पर डाल देंगे हम दो मीडियम साइज़ के प्याज और साथ ही साथ एक मुट्ठी काजू और कुछ किशमिश। ये तीन चीज़ें हम इसमें डाल देंगे शुरुआत में ही और इन्हें हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। प्याज को हमने एकदम पतला लंबा काटा हुआ है। अच्छे से इसे हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। प्याज को यहाँ पे जलाना नहीं है। अभी आंच को यानी फ्लेम को मत बढ़ाइएगा, उससे आपकी जो किशमिश है और काजू है वो जल जाएंगे और प्याज जो है वो जल्दी से ही बाहर से जलने लगेगी, अंदर से कच्ची रहेगी। तो प्याज में जो स्वीटनेस होती है, मीठापन, कैरमलाइजेशन, वो करना है, इसलिए इसे थोड़ा सा धीमी आंच में पकाइएगा। बस सॉफ्ट इसे रहना चाहिए। मैंने ताज़ी मिर्ची डाल दी है। आप लाल या हरी कोई भी मिर्च ले सकते हैं। मेरे पास हरी मिर्च नहीं थी तो ताज़ी लाल मिर्च मैंने इसमें डाल दी है। बीच से बस इन्हें लंबा काट दिया है। इसके बाद में अब हम यहाँ पर थोड़ा सा प्याज को साइड में करेंगे और इसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरों को भी इसके साथ में हम अच्छे से पका लेंगे। जीरा हमने पहले नहीं डाला है क्योंकि उसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा ओवर पावर हो जाता है, तो मैं वो नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने जीरा बाद में डाला है। अब इसमें दो आलू को मैंने इस तरीके से लंबा लंबा काट लिया था, स्लाइस कर लिया था, तो अब दो आलू डाल दिए हैं। ये एक ऐसी रेसिपी है कि घर पे जो भी चीज़ें अवेलेबल हों, यानी आलू, प्याज, टमाटर तो हमेशा घर में होता ही होता है, तो बस इस रेसिपी को आप इन सब चीज़ों से बना सकते हैं जो भी आपके घर में रखा हो। एक गाजर मेरे पास रखी थी तो मैंने इस गाजर को भी मोटा-मोटा काट करके टुकड़ों में डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को मैं कंटिन्यूअसली चला चला के पका लूँगी तरीके से। तो इसमें अब हम डालेंगे, जब थोड़ा सा ही बस पकेंगे, एक मिनट ही होगा, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बिरयानी मसाला, एक चम्मच भर करके डाला है। बिरयानी मसाला नहीं है तो आप कोई भी गरम मसाला यहाँ पे डाल लीजिएगा। साथ ही साथ बिल्कुल थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाल दी है कलर के लिए और थोड़ा सा यानी आधा चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर। नमक डाल दिया है अभी वन टीस्पून, बाद में चेक करके और नमक मिलाएंगे। अब इन चीज़ों को एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे। सूखे मसाले जल सकते हैं। अगर आपके पास गोभी है, मटर है, पनीर है या कोई और सब्जियां हैं, उन्हें भी आप डाल सकते हैं इस रेसिपी में। यहाँ बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल दिया है।
और इसे बनाने के लिए हम जो पानी लेंगे तो मैंने इसी कप से नाप कर एक कप चावल लिए हैं तो पानी लूँगी यहाँ पे दो कप, क्योंकि कढ़ाई में बना रहे हैं। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो बस डेढ़ कप पानी लीजिएगा। थोड़ा सा शिमला मिर्च को एकदम पतला लंबा काटा है, इसे पानी में ऊपर से डाल देंगे। दो टमाटर लिए हैं मोटे मोटे काट करके। टमाटर और शिमला मिर्च को हमने फ्राई नहीं करना है इसमें, बस ऊपर से पानी में डाल देंगे और इसके बाद हम चावल डाल देंगे। चावल मैंने 10 मिनट के लिए पानी में भिगो दिए थे, इसके बाद धुल करके इसमें डाल दिए हैं। अगर आप 10 मिनट तो वैसे भी आपको ये सारी सब्जियाँ पकाने में मान लीजिए लग जाएगा, चार पाँच मिनट जो भी लगे, थोड़ी सी बनाएँगे तो जल्दी बन जाएगी। तो इस तरीके से आपको चावल जो है उसी टाइम के लिए बस रखना है, जितनी टाइम में आप बाकी का मसाला तैयार करेंगे बस उतनी देर के लिए भिगोना है। तो एक बार अच्छे से देखिए मिक्स कर लेंगे। बीच में इसकी आंच को मीडियम रखेंगे क्योंकि कढ़ाई में पका रहे हैं। अगर आप इस रेसिपी को कुकर में बना रहे हैं तो बस मीडियम टू हाई फ्लेम में दो से तीन सीटी लगाइएगा, बन जाएगा। कढ़ाई में तो मैंने चेक कर लिया है, अब इसे हम एक मिक्स नहीं करेंगे बार बार, बस एक बार ही हमने इसे मिक्स करना था। और लास्ट में जब पानी इसका एकदम कम हो जाएगा तो हम गैस की आंच को बिल्कुल धीमा कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, या फिर तब तक जब तक जो चावल है वो अच्छे से नहीं कुक हो जाते हैं। गैस बंद कर देंगे, नीचे उतार कर इसे दो तीन मिनट का रेस्ट देंगे, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर हो वो चावल अब्जॉर्ब कर ले। तो देख पा रहे हैं अब चावल एकदम खिले खिले बने हैं। और जो है इसे जो है गैस बंद करने के बाद में कुछ देर के लिए रखना ज़रूरी है। अगर आप जल्दी में नहीं हैं तो इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। आप चाहे तो इसके ऊपर भी घी वगैरह डाल करके खा सकते हैं। ये चावल बहुत ही खिले खिले बने हैं, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है, ये एकदम खिल गए हैं। मैंने यहाँ पे लिया था रेगुलर बासमती चावल। अब इसे आप दही के साथ में या फिर किसी और चटनी या रायते के साथ एंजॉय कर सकते हैं, या ऐसे ही ये बहुत मज़ेदार लगती है। आपको कैसी लगी ये easy recipe कमेंट में बताइए, पसंद आई हो तो लाइक कीजिए।